नमस्कार, मैं दिनेश कुमार चारण आप सबका इस YouTube चैनल हिंदी साहित्य का अध्ययन में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल हिंदी साहित्य का अध्ययन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में दी हुए बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि आपके सामने या फिर आप तक मेरे द्वारा बनाए गया प्रत्येक वीडियो सबसे पहले और आसानी से पहुँच सके। और अब मैं आपके सामने लेकर आया हूँ चालीस ऐसे प्रश्न जो हमेशा हमें याद रखने चाहिए। आज से मैं आपके सामने हिंदी के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर हमेशा हाजिर रहूँगा। अगर आपको ये श्रृंखला अच्छी लगे तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताना। और मेरा प्रयास यही रहेगा कि हमेशा उन्हीं प्रश्नों को आपके सामने रखूँ जो वास्तव में प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और जो वास्तव में याद करने योग्य होते हैं, क्योंकि ऐसे कई सवाल होते हैं, ऐसे कई तथ्य होते हैं जो हमें नहीं पढ़ने होते। इस चीज़ का हमें हमेशा ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि कई किताबें ऐसी है जिसमें तथ्य बहुत सारे होते हैं तो उसमें कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा रहता है कि कौन सी चीज़ों को याद करना है, कौन सी चीज़ों को याद नहीं करना है। इन सबसे बचने के लिए मैं आपके सामने हमेशा ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आऊँगा। अगर आपको ये तरीका अच्छा लगता है या इस तरह के प्रश्न पढ़ना अच्छा लगता है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताना, ताकि आपकी आवश्यकता के अनुरूप मैं वीडियो का निर्माण कर सकूँ। और आज के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो इस प्रकार से है। सबसे पहला, रीतिकाल को कलाकाल किसने कहा है? रीतिकाल के नामकरण को लेकर जिस प्रकार से आदिकाल के नामकरण हुए हैं उसी प्रकार से रीतिकाल के भी कई नाम हुए हैं। उसमें से रीतिकाल को कलाकाल कहा है रमाशंकर शुक्ल रसाल द्वारा, और रीतिकाल को श्रृंगार काल कहा है मिश्र बंधुओं ने। क्या कहा है? रीतिकाल को श्रृंगार काल, और रीतिकाल को अलंकृत काल कहा है विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। अलंकृत काल कहा है मिश्र बंधुओं ने, और रीतिकाल को कला काल कहा है रमाशंकर शुक्ल रसाल ने। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी उर्दू भाषा में किस उपनाम से लिखा करते थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र ब्रज भाषा में लिखते थे, लेकिन इसके साथ साथ वो उर्दू भाषा में भी लिखते थे। वो लिखते थे रसा के उपनाम से। अगला प्रश्न है, अंबिका दत्त व्यास को सुकवि की उपाधि किसने प्रदान की है? तो अंबिका दत्त व्यास भारतेंदु युग के एक महत्वपूर्ण कवि थे, जिन्हें सुकवि की उपाधि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा दी गई थी। और हिंदी नवरत्न नामक आलोचनात्मक पुस्तक के लेखक कौन है? मिश्र बंधु है। मिश्र बंधु तीन भाई थे, सुखदेव बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र और गणेश बिहारी मिश्र। ये तीन भाई थे जिन्होंने मिलकर मिश्र बंधु विनोद की भी रचना की। इसके साथ साथ हिंदी नवरत्न नामक आलोचनात्मक पुस्तक की लेखन किया है। पीयूष प्रवाह नामक पत्रिका के संपादक कौन थे? अंबिका दत्त व्यास। अंबिका दत्त व्यास यही है जिन्हें सुकवि की उपाधि दी गई थी।
रस कलश रस कलश एक आधुनिक युग में लिखी गई महत्वपूर्ण रचना है जो ब्रज भाषा की रचना है। और रस कलश के बाद में प्रिय प्रवास लिखी जाती है 1914 में। ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध की महत्वपूर्ण रचना है। अगला प्रश्न है, व्याख्यात्मक आलोचना का सूत्रपात किसने किया था? तो जगन्नाथ दास रत्नाकर के द्वारा व्याख्यात्मक आलोचना का सूत्रपात किया गया था, मतलब काव्य की व्याख्यात्मक रूप से उसे प्रस्तुतिकरण करना। जगन्नाथ दास रत्नाकर आधुनिक युग के ब्रज भाषा के महत्वपूर्ण कवि थे, जिन्होंने बिहारी रत्नाकर नामक आलोचनात्मक पुस्तक का लेखन किया। यूँ कहा जा सकता है कि बिहारी सतसई की टीका है। मैथिलीशरण गुप्त की पहली रचना कौन सी है? रंग में भंग, जो 1910 में प्रकाशित होती है। ये चित्तौड़ और बूंदी के राजघराने की आन बान और शान को लेकर लिखी गई है। भारत भारती का प्रकाशन कब होता है? भारत भारती का प्रकाशन 1912 में होता है। ये प्रश्न अक्सर प्रतियोगी परीक्षा में पूछा जाता है। ये भारत भारती मुख्यतः तीन खंड या फिर ये उपभाग कह सकते हैं इसे, जिसमें पहले भाग में ये भारत की पुराण मतलब प्रारंभिक स्थिति का चित्रण करते हैं कि हम भूतकाल में कैसे थे, स्वर्णिम अतीत का चित्रण करते हैं, उसके बाद में वर्तमान की दुर्दशा का चित्रण करते हैं। तीसरे खंड में ये भारत के स्वर्णिम सपने, अतीत यानी कि स्वर्णिम भविष्य की बात करते हैं। अगला प्रश्न है, छायावाद को शक्ति काव्य किसने कहा? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। शक्ति काव्य राम स्वरूप चतुर्वेदी जी द्वारा कहा गया है। कामायनी मानवता का रचनात्मक इतिहास है, यह कथन किसका है? तो यह कथन नंद दुलारे वाजपेयी जी का है। नंद दुलारे वाजपेयी छायावाद के समर्थक, जिन्हें सौष्ठववादी आलोचक कहा जाता है। प्रवासी के गीत नामक काव्य किसने लिखा है? ये नरेंद्र शर्मा ने लिखा है। नरेंद्र शर्मा ने, ये द्विवेदी युग के रचनाकार है। कैदी और कोकिला नामक प्रसिद्ध कविता किस कवि की है? तो माखनलाल चतुर्वेदी जी की है। माखनलाल चतुर्वेदी जी की दो महत्वपूर्ण कविताएँ हैं, एक कैदी और कोकुला, कोकिला और दूसरा है, दूसरी है पुष्प की अभिलाषा। मुकुल काव्य संग्रह किसका है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान का। मुकुल, नक्षत्र और त्रिधारा, ये तीन महत्वपूर्ण इनके काव्य संग्रह है, जिनमें मुकुल एक प्रसिद्ध काव्य संग्रह है। प्रगतिशील लेखक संघ के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करते हैं? पहला अधिवेशन की अध्यक्षता 1936 में प्रेमचंद जी द्वारा की जाती है, लेकिन दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा की जाती है। सिंहासन खाली करो की जनता आती है प्रसिद्ध कविता की पंक्ति किस कवि की है? तो ये कविता हुंकार नामक काव्य में है, ये रामधारी सिंह दिनकर की कविता है। यात्री के उपनाम से कौन लिखा करते थे? ये मैथिली भाषा में यात्री के उपनाम से नागार्जुन लिखा करते थे। नागार्जुन जिनका बचपन का नाम वैद्यनाथ मिश्र था, यानी मूल नाम इनका वैद्यनाथ मिश्र था।
नई कविता पत्रिका के बारे में, नई कविता पत्रिका अठारह उन्नीस सौ चौवन, सॉरी, उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित होती है। ये प्रयाग से प्रकाशित होती है और ये जगदीश गुप्त की पत्रिका है। प्रयाग से प्रकाशित उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित थी। नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र नामक आलोचनात्मक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मुक्तिबोध, गजानंद माधव मुक्तिबोध। मुक्तिबोध प्रयोगवाद के एक महत्वपूर्ण कवि है, इसके साथ साथ आलोचक भी है। कुआनो नदी नामक काव्य संग्रह किसका है? तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का है, ये भी प्रयोगधर्मी कवि है। और इसके अलावा इन्होंने जंगल का दर्द और ये कविता भी लिख लिखी है और इसके साथ इनका एक नाटक है बकरी, बहुत ही प्रसिद्ध रहा है। एक कंठ विस्पाई नामक जो काव्य है ये किसका है? दुष्यंत कुमार का। दुष्यंत कुमार आधुनिक युग के एक महत्वपूर्ण गजलकार। ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से होता है? तो ये शौरसेनी अपभ्रंश से होता है। शौरसेनी अपभ्रंश से पश्चिमी हिंदी का विकास होता है और पश्चिमी हिंदी की महत्वपूर्ण बोली है ब्रज भाषा। ब्रजभाषा गद्य के पहले लेखक किसे माना जाता है? तो गोरखनाथ को ब्रजभाषा के पहले लेखक माना जाता है। गोरखनाथ नाथ संप्रदाय के प्रतिनिधि कवि थे। प्रथम राजभाषा आयोग का गठन 1955 में किया गया बीजी खेर की अध्यक्षता में, बाल गंगाधर खेर की अध्यक्षता में प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किया गया। राजभाषा समिति का गठन 1956 में होता है जीबी पंत, गोविंद वल्लभ पंत की अध्यक्षता में। अगला प्रश्न है, आधुनिक काल को वर्तमान काल किसने कहा है? मिश्र बंधुओं ने कहा है। मिश्र बंधु तीन भाई थे जिन्होंने मिश्र बंधु विनोद में आधुनिक युग को वर्तमान युग कहा है। इसके पहले ये परिवर्तन काल नाम देते हैं और रामचंद्र शुक्ल जी आधुनिक युग को गद्य काल कहते हैं। स्वयंभू को हिंदी का पहला कवि किसने माना है? तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को हिंदी का पहला कवि माना है। अगला प्रश्न है, रासो का संबंध रसायन से किसने माना? रासो शब्द की व्युत्पत्ति को लेकर बहस होती है तो रासो रासक शब्द से आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी मानते हैं, लेकिन रसायन से किसको मानते हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आदिकाल को वीर काल किसने कहा है? तो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने कहा। आदिकाल के नामकरण को लेकर समस्या होती है, उसमें वीर काल कौन कहते हैं? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। आलहखंड किस कृति का दूसरा नाम है? परमाल रासो, नरपति नालह, बीसलदेव रासो, नरपति नर परमाल रासो जगनिक की रचना है, जो आलहखंड के नाम से उत्तर प्रदेश में क्षेत्रीय रूपों में नाम प्रसिद्ध है। पृथ्वीराज रासो में सर्ग, जिसे समय भी कहा गया है, उनहत्तर।
अगला प्रश्न है, चंदबरदाई को छंदों का राजा किसने कहा है? तो इसका उत्तर है नामवर सिंह। नामवर सिंह उन्हें छंदों का राजा इसलिए कहते हैं क्योंकि चंदबरदाई ने पृथ्वीराज रासो में लगभग अड़सठ छंदों का प्रयोग किया है। भक्तिकाल को भारतीय चिंताधारा का स्वाभाविक विकास किसने माना है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने माना है। भक्ति के उदय को लेकर बहस होती है, जिसमें आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं कि भक्ति का उदय भारत में विदेशी आक्रांताओं के चलते होता है, यानी कि मुस्लिम आक्रांताओं के चलते होता है। लेकिन राम हजारी प्रसाद द्विवेदी जी मानते हैं कि ये कोई विदेशी आक्रांताओं के चलते नहीं हुआ था, बल्कि ये भारतीय चिंतन धारा का स्वाभाविक विकास था जो परंपरा से इस रूप में विकसित होता है। अगला प्रश्न है, रसिक संप्रदाय के संस्थापक कौन है? ये अगरदास है। ये राम भक्त थे जिन्होंने माधुर्य भाव का समावेश, माधुर्य भाव माधुर्य भाव की भक्ति की थी रसिक संप्रदाय के माध्यम से। ज्ञान समुद्र नामक पुस्तक जिसके लेखक सुंदरदास है, ये संत कवि थे जो संतों में सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे थे। रामचंद्रिका जिसकी रचना केशवदास द्वारा की गई है, ये एक महत्वपूर्ण रचना है जो युग के अनुरूप राम के रूप में परिवर्तन होता है। राम यहाँ पर राजा राम के रूप में अवतरित होते हैं। अवध विलास नामक रचना के लेखक कौन है? ये लाल दास है। अगला प्रश्न है, रस मंजरी नामक रचना नंददास की है। नंददास भक्ति काल में कृष्ण भक्ति काव्यधारा के प्रतिनिधि रचनाकार है। भाषा भूषण नामक एक अलंकार शास्त्र के आधार पर लिखी गई, यानी कि काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है, जसवंत सिंह की लिखी गई है। चिंता रीतिकाल का प्रवर्तक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किसे माना है? चिंतामणि को माना है। चिंतामणि को आचार्य रामचंद्र शुक्ल रीतिकाल का प्रवर्तक मानते हैं। डॉक्टर नगेंद्र रीतिकाल का प्रवर्तक आचार्य केशवदास को मानते हैं। ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको आज तथ्यों के साथ विस्तार से बताने का प्रयास किया, आशा करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी, आपके लिए उपयोगी साबित होगी। अगर आप इसी तरह के वीडियो चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। आज के लिए इतना ही, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।